नमस्कार दोस्तों मेरा नम है जगदीप और आज हम रिव्यू करेंगे डी मार्ट के डी वॉइस हैटफोन्स का सो लेट सी तो दोस्तों ये रहा हमारा बॉक्स बॉक्स में बच्चों ने पेन से कुछ कलाकारी कर दी है तो उस पे आपको ध्यान नहीं देना है अगर आप न्यू हैटफोन्स लेंगे तो आपको विल्कुल फ्रेश पीस मिलेगा फ्रंट साइड की बात करें तो इसमें हैटफोन की फोटो दी गई है डी वोइस की ब्रांडिंग है और इसका प्राइज लिखा है रुटिस 249 Right side की बात करें तो इसमें लिखा है High Definition Powerful Bass Blast Stereo Headphones Left side में लिखा है Noise Canceling Headphones मतलब अगर आप इस headphone को यूज करते हैं तो ये बाहर की आवाज को रोकेगा और आपको headphone की आवाज clear सुनाई देगी Back side की बात करें तो इसमें color options दिये गए हैं ये आपको black और red दोनो color में मिल जाएगा हमारे पास black color है इसके अलावा इसमें दुबारा Devois की branding और pricing लिखा है उपर side की बात करें तो इसमें Devois की branding दी गई है तो चलिए headphones को box से जल्दी से निकाल लेते हैं इस headphones को लगबग मैंने 8-9 months use किया है उसके बाद हम इसका review कर रहे है box के अंदर आपको मिलता है एक headphone और एक aux cable तो ये रहे हमारे headphones अगेन दोनों तरफ Devois की branding दी गई है glossy finish दिया गया है जिससे ये बहुत ही stylish लगते है cushion के बाजू से एक red color की lining दी गई है जिससे इसका look और भी अच्छा हो जाता है नीचे side में 3.5 mm jack दिया गया है अच्छा cushion की बात करें तो cushion की quality बढ़िया दी गई है मैं इसे लगबग 8-9 months से use कर रहा हूँ और cushion बिल्कुल अच्छे हैं बिल्कुल भी खराब नहीं हुए है अंदर side से इसमें gray color की finishing दी गई है जो इसके look को और भी बढ़िया बनाती है comfort की बात करें तो इसे आप अपने हिसाब से adjust कर सकते हैं लेकिन starting में ये मुझे थोड़े से tight लगे अगर आप इसे पहन के movies देख रहे हैं या YouTube सर्फ कर रहे हैं तो आपको ये थोड़े से tight लगेंगे आपको थोड़ी थोड़ी देर में 15-20 मिनट में इने adjust करना पड़ेगा हाँ लेकिन अगर आप इसे पहन के running कर रहे हैं तो आपको इसकी fitting तब अच्छी लगेगी तो चलिए पहले इसके साथ मिलने वाली wire की बात कर लेते हैं उसके बाद इसकी sound quality और pricing की बात करेंगे देखिए wire तो आपको इसके साथ लंबी मिल जाती है लेकिन wire की quality मुझे अच्छी नहीं लगी मेरे headphones की wire लगबग 1 month में ही खराब हो गई थी इसके अलावा मेरे एक और friend ने यही headphone लिये थे उनकी भी wire 1,2,1,5 month में ही खराब हो गई थी तो अगर आप यह headphone ले रहे हैं तो आप एक 50 रुपीज की wire जरूर इसके साथ एक extra ले लीजी अच्छा दूसरी एक और चीज यह है कि इस headphones के साथ आपको wire में किसी भी प्रकार का volume controller या mic नहीं मिलेगा अगर आपको यह headphone लगा के किसी से phone में बात करनी है तो phone अपने inbuilt mic का ही use करेगा और आपको phone अपना अपने face के पास रखना पड़ेगा नहीं तो सामने वाले इंसान को आपकी अवाज clear सुनाई नहीं देगी देखिए ये एक इसमें बहुती अच्छी बात है जो इसमें detachable cable दी गई है देखिए अकसर क्या होता है कि 6-8 महीन या 10 महीन यूज़ करने के बाद या तो headphone का jack खराब हो जाता है या तो wire उसकी खिचा के खराब हो जाती है और हम headphone को उठा के फेक देते हैं लेकिन इसमें ऐसा नहीं होगा अगर wire खराब होती है तो हम wire को उसकी change कर सकते हैं दूसरी wire लगा सकते हैं और wire maximum 50-70 rupees में आपको मिल जाएगी देखिए अब main मुद्दे की बात करते हैं इसकी sound quality की देखिए sound quality तो इसकी बढ़िया है जनरली क्या होता है कि अगर आप headphones को mobile में use करते हैं तो उसका sound output है वो काम आता है लेकिन इन headphones में मुझे ऐसी कोई भी दिक्कत नहीं हुई जो sound quality थी वो clear है, loud है और अच्छी quality का आपको sound सुनने को मिलता है बेस जो है इसका ok-ok है लेकिन जो sound quality है वो loud है, clear है आपको movies देखने में या YouTube surf करने में मज़ा आएगा pricing की बात कर लेते हैं तो 249 रूपीज की ये headphone है अगर आप एक extra wire लेंगे तो लगबख 50 रूपीज की एक extra wire आजाएगी total pricing हो गया 299 रूपीज तो ये headphone 300 की रेंज में भी look के हिसाब से या sound quality के हिसाब से या base के हिसाब से अच्छे हैं पहले क्या होता था eyeball के rocky वगेरा 200-220 रूपीज की रेंज में आ जाते थे options मिल जाएंगे लेकिन headphones की बात करें तो ये cheap हैं और अच्छी quality की हैं वीडियो पसंद आई तो वीडियो को like कीजिए चैनल को subscribe कीजिए दुबारा आएंगे नए वीडियो लाएंगे तब तक के लिए